हेलो नमस्कार, मैं doctor Naval Patel A Youtube channel में आपका स्वागत करता हूं। मैं आज मैं बात करने वाला हूं गोरा होने के लिए साबुन। बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि गोरा होने का साबुन क्या आता है, क्या साबुन से भी गोरापन मिल सकता है। टीवी एड्स में भी ऐसे आते हैं, फ्रिक्वेंटली लोग क्लिनिक में आके पूछते हैं, मैसेज से पूछते हैं, अनगिनत सवाल रहते हैं इसके बारे में। और फोटोज़ में जैसे आप देख रहे हैं ग्लूटाथियोन, नाम मैंने इसे लिख दिया है कि आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करूं, सीधे सीधे पॉइंट बताऊं आपको और इन चीज़ों को सुन के आपको जानकारी ज़रूर मिले। देखिए ग्लूटाथियोन होता क्या है। ग्लूटाथियोन सोप अगर हम यूज़ करते हैं तो क्या हमको लाइटनिंग मिल सकती? सीधा स्टेट में बता देता हूँ, मिल सकता है आपको। अगर आपको इससे रिलेटेड जानकारी चाहिए कि इसको यूज़ करने का सही तरीका क्या है, इसके साथ क्या करना है, तो टॉपिक को आगे आप सुन सकते हैं। देखिए ग्लूटाथियोन बेसिकली क्या होता है, ग्लूटाथियोन जो होता है एक एंटीऑक्सीडेंट मान के चलिए, फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग, मतलब हमारी बॉडी में भी नेचुरली ये प्रोड्यूस होता है लेकिन कम मात्रा में, और अपने आप ये डिस्ट्रॉय भी हो जाता है, बनते रहता है, डिस्ट्रॉय होते रहता है। बाहर से भी हम ग्लूटाथियोन बहुत सारी बीमारियों में देते हैं और बहुत सारी बीमारियों में अपने आप भी ग्लूटाथियोन नॉर्मल लेवल से भी कम हो जाता है, जैसे खुजलियों में, अस्थमा में ऐसे कम हो जाता है। बहुत सारे लीवर डिसीज होती है उसमें कम हो जाता है। बहुत सारे विभागों में, मेडिसिन जैसे विभाग में जब किसी को लीवर की बीमारी या कुछ और बीमारी होती है तो ग्लूटाथियोन का भी इंजेक्शन दिया जाता है उसको रिकवर करने के लिए। तो सडनली ऐसे नोटिस भी हुआ साइंटिस्ट लोगों को कि इससे तो बॉडी लाइटनिंग हो जाती है। तभी से कॉन्सेप्ट ये जनरेट हुआ कि क्यों ना ग्लूटाथियोन को स्किन लाइटनिंग एजेंट के रूप में इस्तेमाल किया जाए। क्या इस टाइप की चीज़ों को इस्तेमाल करने से आपको सही चीज़ है, साइड इफेक्ट थोड़ी होगा? देखिए सीधे पॉइंट, साइड इफेक्ट इसका नहीं है। ग्लूटाथियोन सोप आपकी बॉडी, स्किन, फेस के कंडीशन के लिए अच्छा है अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करते हैं। ग्लूटाथियोन देखिए क्या करता है, ग्लूटाथियोन अधिकतर में जब ओरली लेते हैं, चाहे आईवी लेते हैं, सबलिंगुअल लेते हैं, ग्लूटाथियोन जब आपकी बॉडी में जाता है तो ये मेलेनिन प्रोडक्शन को कम कर देता है। और मेलेनिन जो होता है हमारी बॉडी में हमको सांवला बनाता है या हमारे कलर को डल करता है, कलर को डार्क करता है। तो मेलेनिन ऐसा कोई भी प्रोडक्ट या ऐसा कोई भी चीज़ जो हमारी बॉडी में मेलेनिन कंटेंट को कम करेगा उससे आपको लाइटनिंग मिलेगा। तो ये है ग्लूटाथियोन है। ग्लूटाथियोन सोप ओरिजिनल अच्छी क्वालिटी का, और यह सही मानना चाहिए, अगर सही ग्लूटाथियोन कंपोजिशन जिसमें है वो आपके लिए थोड़ा कॉस्टली रहेगा। नॉर्मल जो चालीस पचास सौ रुपये वाले ग्लूटाथियोन सोप से आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, या हो सकता है बहुत कम रिजल्ट मिले। अगर आपको इसके लिए सही तरह का प्रोडक्ट यूज़ करना है तो आप मेरे को कमेंट करके बताएं। एक हज़ार भी आप अगर लाइक देते हैं तो मैं सीधा डायरेक्ट सोप कौन सा यूज़ करना चाहिए आपकी बॉडी को एनालिसिस करके। तो आप एनालिसिस के पहले आप मेरे को डिस्क्रिप्शन बहुत सारा देंगे मेरे को व्हाट्सअप नंबर में, तो आपको डायरेक्ट सोप का नाम बता दूंगा अगर आपको जानकारी चाहिए तो।
और एक दो लाइक आएंगे तो मेरे को समझ में आ जाए कि आपको टॉपिक समझ में भी नहीं आया और शायद अच्छा भी नहीं लगा, आपको लाइटनिंग से रिलेटेड कोई चीज़ चाहिए नहीं। आप एक हज़ार लाइक कर दीजिए, मैं उसको सीधा प्रोडक्ट का नाम लिख दूंगा जिससे आपको जानकारी मिल जाएगी। दूसरा चीज़ और बताता हूँ इसके बारे में कि ग्लूटाथियोन के बारे में भी काफ़ी रिसर्चेस हुई हैं। ग्लूटाथियोन पाया गया कि इसको लेने से आपकी स्किन, फेस ओवरऑल लाइटनिंग तो हो रहा है, लेकिन साथ में इसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर आप इंजेक्टेबल या ओरल लेते हैं। सोप के बारे में नहीं बोल रहा हूँ मैं, इंजेक्टेबल या ओरल लेते हैं। जैसे आपको बालों का कलर भी सफ़ेद हो सकता है, किसी किसी को रेयर है लेकिन स्किन कैंसर होने का भी चांस हो सकता है। किसी किसी जगहों में वाइट पैचेस जैसे भी दिख सकते हैं, क्योंकि वो लाइटनिंग कर रहा है तो आपके अगर मेलेनिन ज़्यादा ख़त्म हो गए तो वाइट पैचेस जैसा भी बन सकते हैं। तो है अच्छा मॉलिक्यूल। इन चीज़ों को अगर आपको सही तरीके से यूज़ करना है बिना नुकसान के, तो आप अपने स्किन स्पेशलिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं। वो आपके लिए भाई कंसल्ट देखिए एक बार करना है, एक बार करने में अगर आपको लगता है कि आपकी बॉडी में जो साइड इफेक्ट हो सकते हैं तो उसको टाला जा सकता है। तो ऐसे इन जनरल अचानक से कोई सोप को खरीद के यूज़ करना, अचानक से कोई चीज़ों को अचानक से लगवाना, इंजेक्शन करना, उससे बेहतर ये है कि एक बार आप सलाह लें, आपकी चीज़ों को आप एनालिसिस करवाएं, आपको कौन सा चीज़ ज़्यादा सूट करेगा और एनालिसिस करके आप लाइफ लॉन्ग या लंबे समय तक आप यूज़ कर सकते हैं। इससे फिर आपको नुकसान भी नहीं होगा। और इस टॉपिक से अगर लगता है कि आपको कुछ जानकारी मिली तो आप लाइक ज़रूर करें, टॉपिक अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।